तो अब हम देखते हैं हमारी आगे की एक्सेसाइज एक्सेसाइज नमबर एट extend the pattern यहाँ पे हमें जो pattern दी है उसे हमें आगे लेके जाना है so first यहाँ पे क्या दिखा है 11A, 12B, 13C यहाँ पे number and alphabet दोनों की combination वाली pattern दी है so यहाँ पे numbers क्या हो रहे है एक-एक step continue हो रहे है वैसे ही alphabet A, B, C एक-एक step continue हो रहे है so यहाँ पे 14 आया 14 के बाद 15 then 16 and then 17 and यहाँ पे A, B, C, D D लेटर आया D के बाद E, F, G so यह हमारी pattern extend हो गई then next यहाँ पे है 32A, 34B, 36C, 38D यहाँ पे जो number फाली pattern है वहाँ पे जो आके वाला number है उससे next वाला जो number है उसमें कितने add किये हुए है to add करके लिखे है या फिर हम लोग बोल सकते हैं कि even number को यहाँ पे continue किया है and then A, B, C, D उससे तो continue ही लिखा है so 38, then 40E, then 42E के बाद F, then 44G then third क्या है 1, A, A, 3, B, B, 5, C, C, 7, D, D यहाँ पे numbers है वो odd number में लिखे हुए है and जो alphabet है उसे 1 alphabet को 2 time लिखा है A, A, B, B, C, C, so ऐसे ही हमें आगे continue करना है 7 के बाद का next odd number कौन सा आएगा? 9 and D के बाद का next alphabet कौन सा है? E, so 9EE then next odd number 9 से next वाला odd number 11 11, F, F, then 13, G, G so हमारी pattern extend हो गई then next 26, I, 25, H, 24, G, 23, F यहाँ पे क्या हो रहा है? number है वो भी less होते जा रहे है and alphabet है वो भी reverse में आगे पढ़ता जा रहा है यहाँ पे 26 था तो हो गया उसमें से minus 125 यहाँ पे I था, so I के आगे कौन सा लेटर था? वो यहाँ पे लिखके दिया है so 23 के आगे वाला number कौन सा होगा? 22 and F है उसके आगे का लेटर के कौन सा है? so I का E then 21 E के बाद E के आगे वाला D then 20 C so यह pattern extend हो गई then next 16 PP 15 QQ 14 R R 13 SS ऐसे हमें pattern दी है यहाँ पर भी number place होते जा रहे है and जो लेटर है वो आगे बढ़ते जा रहे है P Q R S T U वो आगे बढ़ते जा रहे है number reverse में आगे बढ़ रहे है so 13 के आगे वाला number होगा 12 before वाला number so 12 आएगा and SS का next वाला later कौन सा होगा? S के बाद TT then 12 के before वाला number 11 यहाँ पर T का next वाला later कौन सा होगा? T U U then 10 P B so यह pattern extend हो गई then next 27 AB 31 BC 35 CD 39 DE यहाँ पर पेटन में क्या पॉलो हो रहा है? 27 है 27 प्लस 4 28 29 30 31 so यहाँ पर नमबर आ गया है 31 यहाँ पर A B then B को continue लिखो and उसके next वाला later लिखो so BC then 31 में प्लस 4 किया है so 30 पायो and यहाँ पर last वाला later पहले से लिखतो and उसके next वाला later लिखो वैसे continue होता जा रहा है so 39 प्लस 4 39 प्लस कितना कटना है 4 so 40, 41, 42, 43 so here comes 43 यहाँ पर E है, D, E है तो यहाँ पर E, F आएगा then 43 प्लस 4 44, 45, 46, 47 so here comes 47 F, G इसका last वाला later तो लिख नहीं है then जो later है, उसके next वाला later भी लिखना है so F, G then 46 प्लस 4 48, 49, 50, 51 so here comes 51 G and H then next क्या है 10 A, B, C 20 B, C, D 30 C, D, E 40 D, E, F then 50 E, F, G then 60 F, G, H then 70 G, H, I so यह पेटन एक्स्टेंड हो गई then next 100 ZA, 90 5 B then यहाँ पे 80 XC, 70 WT यहाँ पे जो नंबर है उसमें 10 10 लेस होते जा रहे है आगे के नंबर से next नंबर में 10 लेस करने है यहाँ पे आलपाबेट में क्या है यह जो Z, Y है वो reverse में आगे बढ़ते जा रहे है and A, B, C, D वो continue ऐसे आखे बढ़ते इच्छा रहे है तो 70 है, उससे 10 लेस so 60 W है उससे before वाला before वाला हमारा लेटर कौन सा होता है V आएगा and D का next वाला लेटर यहाँ पे आएगा E so यह क्या हुआ? 60 V E then 50 आएगा 60 minus 10 10 लेस कर लो so 50 then यहाँ पे V है V के before वाला लेटर लिखना है so यहाँ पे आएगा U and E के next वाला alphabet लिखना है so यहाँ पे आएगा F then 40 T G then यह दो है वो आप लोग अपने आप कर लेना then next exercise exercise number 9 find and write the words or sentence hidden in the patterns given below हमें यहाँ पे कुछ patterns दी है उन patterns के अंदर कौन से hidden secret message है कौन से sentence लिखे हुए है वो हमें बताना है so फर्स यहाँ पे 1 G 2 O 3 O 4 T then 5 and 6 I 7 G 8 H 9 T यहाँ पे हमने देखा कि number को continue आंके बढ़ाया जा रहा है and then हमें जो alphabet दिये है वो alphabet को देखना है कि वो कौन सा message देते हैं so हमें यहाँ पे number को देखना ही नहीं है सिर्फ alphabet को देखना है so G then O O D तो क्या हो गया? food then है N I G H T so पूरा क्या हो गया? good night हमें यहाँ पे क्या किया? जो number से उसे consider ही नहीं किया then वैसे ही 11 W 22 E 33 L 44 C 55 O 66 M 77 E है तो यहाँ पे अगीन हमें यह जो number है 11 22 33 34 उनको नहीं देखना है सिर्फ जो alphabet है उनको देखना है सो डवल्यू E L वैल C O M E वैल्कम सो यह लेटर कौनसा बना हमारा पूरा वर्ड कौनसा बना या फिर सेंटेंस दिया हो तो सेंटेंस कौनसा बना वैल्कम देन नेक्स यहाँ पे A A W B B H C C E D D R E E E यहाँ पे आपको क्या करना है जो टू टाइम कंटिन्यू हो रहे है उच सभी को कैंसल आउट कर लो सो यहाँ पे E E कैंसल F F कैंसल GG H H I I J J और K K को कैंसल कर लो देन उसके अलावा जो भी हमारे आलफाबेट बच्चे है वो लिस्ट दो W H E R E Where Then क्या है A R E Where R Then Y O U So हमारा यहाँ पे सेंटेंस क्या बना Where are you तुम कहां पे हो Then next यहाँ पे Again यहाँ पे जो टूटू लेटर है उनको कंसिडर नहीं करना है जो टूटू आलफाबेट्स है उनको And उसके अलावा जो लिखके दिया है वो देखना है H O W How A R E R Y O U How are you तुम कैसे हो Then next यहाँ पे 1 Then morning दिया है 2 Noon 3 Evening 4 Night So यहाँ पे 1, 2, 3 and 4 को Cancel आउट करके Morning, Noon, Evening 9 क्लिक ना है So यह पूरा हो गया Then six में 101 101 101 G 202 O Then 303 T लिया है So 101 202 303 को नहीं देखना है G E, O, D सिर्फ गॉर्ड हो गया Then 1100 11 I 222 And Then 333 D 444 I And 555 A So हमें यहाँ पे जो नंबर्स दिये हैं उनको consider नहीं करना है So क्या मिलता है A N D I A So हमारा जो secret word या के secret sentence था वो है India Then Next क्या है Exercise Number 10 Put circle around odd number And square around event number from the numbers given दिलो हमें यहाँ पे कुछ नंबर्स दिये हैं उन नंबर्स में जो नंबर odd हो Odd यानि की कैसे नंबर जो इसका end 1, 3, 5, 7, 9 से होता हो उन नंबर को हम लोग बोल सकते है Odd number Then है even number जिसका ending 2, 4, 6, 8, 0 से होता हो उन नंबर को बोलता है Even number So यहाँ पे हमें जितने भी नंबर्स दिले हैं उसमें जो odd number हो So odd number के around circle करना है And जितने भी नंबर even हो उनके around square करना है So first 225 225 कैसा नंबर है Odd number जो उसके around circle करना होगा Then 378 So बोल कैसा नंबर है 378 is Even number So उसके around square करना होगा Then 384 वो भी कैसा नंबर है Even number है So उसके around square करना होगा Then 169 169 is odd number So we are doing circle around this number Then 285 285 is odd number So we are doing circle around it Then next number is 420 420 is 420 is even number So we are doing square around it Then next number is 507 507 is odd number So we are doing circle around it So we are doing circle around it Then 633 633 also odd number So we are doing circle around it वैसे ही आपको आपको यहाँ पे दूसरे सारे जो numbers है उसमें से कौनसे number odd है कौनसे number even है वो find out करना है And those numbers which are odd You have to do circle around them And जो number Even number है उनके around square करना होगा So यह इतना आप लोग अपने आप कर लेना Then exercise number 11 Write three digits number formed by rearranging the place of the digit 2, 3, 5 Also say whether the greatest and the smallest number form is odd or even यहाँ पे आपको क्या करना है Two, five and three number का use करके जितने भी number create होते हो वो सारे number को create करना है सारे number को create करने के बाद आपका जो सबसे smallest number है वो even है कि odd है वो बताना होगा And जो biggest number हो greatest number हो वो number even है कि odd है वो आपको बताना होगा And उसके according कुछ question पुछे जाएगे उनके answer देने है So first यहाँ पे Let's create numbers 2, 100, 3, 5 2, 3, 5 Then 2, 3 and 5 की position Change कर लो So 2, 5, 3 Then 3 से start करो 3, 2, 5 अब 2 and 5 की position Change कर लो So 3, 5, 2 Then अब 5 से बनाओ 5, 2, 3 Then 5, 3, 2 So हमें यहाँ पे कौन कौन से number मिले 235, 253, 325, 352, 523, 532 So smallest number is 235 Smallest number 235 है Which is odd 235 कैसा number है Odd है Then biggest number Greatest number कौन सा है 532 532 सबसे बड़ा number है वो कैसा है Even Then next question The greatest number सबसे बड़ा number कौन सा है 532 Then third The smallest number सबसे बड़ा number कौन सा है 235 Then क्या है Odd numbers यहाँ पे चितनी भी 6 numbers create हुए उन में से चितनी भी odd number हो पूल इखना है So first odd number is 235 Then 253 Then 200 320 520 पायू Then 523 Then even numbers लिखने है So 352 And 532 So यह exercise फिलिश हो गई Then exercise number 12 Write odd and even number between 50 and 100 आपको 50 to 100 के बीज में चितनी भी odd number हो वो लिखने है And 233 भी even number से वो लिखने है मैं odd number लिखती हूँ So odd number यानि कि दोस number Which are end with 1, 3, 5, 7, 9 So 51, 53, 55, 57, then 59, 61, 63, 65, 67, 69, then 71, 73, 75, 77, then 79, then 81, 83, then 85, 87, 89, 91, 93, then 95, then 97, then 99 These all are odd number which are between 50 to 100 50 to 100 के बीच में जितने भी evens number आते हैं वो इसके अलावा जो numbers होगे वो सारे even number होगे So वो आप लोग लिखते ना Then next exercise, exercise number 13 Write the missing numbers यहाँ पे कुछ numbers missing है जो हमें लिखने है So first 153, then second number is 155 Then third number is 157 So यहाँ पे क्या लिखा है Odd numbers को continue किया है So next number कौन सा आएगा 157 के next वाला odd number 9 Then 161, 163, then 165 So यह missing numbers ते हो हमने complete कर दिये Then 676, 678 अब यहाँ पे even numbers लिखे हुए है Then 680, then 682, 684, 686, then 688 Then third क्या है 902, next number is 908 2 प्लस यहाँ पे 8 है यहाँ पे 2 है So 3, 4, 5, 6, 7, 8 It means over here we are adding plus 6 in Last number जो last number हो उसमें plus 6 करके next number create करना है So यहाँ पे number है 914 914 plus 6 15, 16, 17, 18, 19, 20 So here comes 920 Then 920 plus 6 926 Then 926 plus 6 27, 28, 29, 30, 31, 32 So here comes 932 And here is 938 Then next 305, 313 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Here plus 5 की addition होती जा रही है So 321 plus 8 कितना होगा? वो number next number आएगा 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 So here comes 329 329 plus 8 So here comes 337 Then 337 plus 7 plus 8 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 So here comes 345 Then next 820 Next number is 840 It means here 20 plus 8 Last number, last number है उसमें 20 की addition होई है So 860 Then 880 880 Then क्या आएगा? 900 920 And then 940 Then next exercise Exercise number 4 Put triangle around odd numbers And circle around even number For the numbers given below हमें यहाँ पे numbers दिये है उन numbers में जितने भी odd number हो जो 1, 3, 7, 9 उन से ends होते हो पायू से उनके around हमें triangle करना है And those number which are Even, even it means those number which are ends With 2, 4, 6, 8, 10, 0 So उनके around हमें circle करना है So first 2, 7 2 is even number So we are doing circle around it Then 7 is odd number So we are doing triangle around it Then next number 10, 19 10 is 10 is even number So we are doing circle around it Then 19, 19 is odd number So we are doing triangle around it Then next number is 23, 26 23 is odd number So we are doing triangle around it And 26 is even number So we are doing circle around it The next number is 36, 36 is even number So we are doing circle around it And 36, 37 is odd number So we are doing triangle around it So we are doing circle around it So we are doing circle around it So that is what you want to do as far as our left So that is odd number and even number And even number you will find out it So we are doing circle around it जो दिये है उसमें जिसका answer odd मिले किया odd यानि कि जिसका last number 13579 हो वहाँ पे हमें red color करना है और जिसका answer हमें even मिले वहाँ पे हमें green color करना है So first 9 plus 7 10 11 12 13 14 So 9 plus 6 है So 9 plus 6 है So क्या आएगा 10 11 12 13 14 15 So our answer is 15 So ये number कैसा है odd number है So odd number है तो यहाँ पे हमें red color philips करना होगा पूरा जो shape है वहाँ पे हमें red color philips करना होगा Then next क्या है Next है 21 minus 11 20 20 में से 11 ग्लेस करना है So क्या आएगा 12 13 14 15 16 17 19 20 So here 12 13 14 15 16 17 18 19 19 20 So our answer is 9 हमारा answer क्या मिला 9 So ये 9 answer मिला वो कैसा answer है वो हमारा odd answer है So हमें यहाँ पे green color philips करना होगा Then next है 9 6a 3 6a 3 6a 18 होता है कितना होता है 18 So 3 6a 18 it means this number is even number So we have to do green color over here हमें यहाँ पे green color philips करना होगा So यहाँ पे पूरा green color करना है Then next 13 plus 31 3 plus 1 4 3 plus 1 4 So our answer is 44 So ये जो shape है वहाँ पे 44 is even number So यहाँ पे हमें green color philips करना होगा Then next क्या है 1 multiply by 7 1 7 just 7 होता है So वहाँ पे हमें green color philips करना हो वो red color philips करना होगा Why red color? 1 7 just 7 हुआ 7 कैसा number है? 7 is odd number So we have to do red color over here So वैसे ही आपको सारे चितने भी दिये है उनका answer अगर odd आए तो वहाँ पे red color philips करना है And उनका answer अगर even आए तो वहाँ पे आपको green color philips करना है Then next क्या है? Exercise number 16 Arrange the words in alphabetic order यहाँ पे हमें जो words दिये है उनको alphabetic order में arrange करना है यानि कि A later comes first B later से start होने वाला नेम आएगा second C से start होने वाला नेम आएगा third D से start होने वाला नेम आएगा fourth So let's see A so 1, B second, C third, D कौन साएगा fourth Then E, E नहीं है Then F, F भी हमें नहीं दिखाई दे रहा है कई दिखाई दे रहा है? नहीं है So A, B, C, D, E, F Then G, G यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है Then H, उसे दो number 5 H, then I, I भी नहीं है J, J को number 6 Then K, K को number 7 L, L को 8 L, M, M कहीं पे दिखाई दे रहा है? नहीं, so N के बाद L, M, यह रहा M So 9, M, N, N को 10 L, M, N, O, O नहीं है P, यह रहा 11 Then Q, R, S, S को number 12 T, 13, U, यह रहा R तो रह गया तो R को number मिलेगा 12, 13, 12, 13, 14 and then last 15 So यहाँ पे आपको, आपके according यहाँ पे लिख देना है Then MCQs, choose the correct alternative for each question and write it alphabetic order in box यहाँ पे आपको answer क्या आएगा वो choose करना है and answer का जो भी alphabetic order हो वो आपको यहाँ पे जो box दिया है, वहाँ पे लिखना है So first is, what comes next? यानि कि यहाँ पे जो pattern है, उस pattern के according next क्या आएगा? Circle, one square box, two circle, one square box, three circle, one square box Then क्या आएगा? Four circle, one square box, तो वैसा कहाँ पे है? P में So यहाँ पे P लिखना होगा Then next, fill in the empty space यहाँ पे हमें 63, 65, 67, यहाँ पे odd number दिये है So then next आएगा 69, so here comes P Then next, look at this pattern, हमें यहाँ पे pattern देखनी है Oval shape, circle, oval circle, oval circle How would you show this pattern using letter? यहाँ पे letter का use करके कैसे हैं? यहाँ पे pattern को show करशप्त है A, B, A, A, B, A, where's it? So A, B, A कहाँ पे है? यह रहा तो यहाँ पे P लिखना होगा Then next है, circle, थोड़ा सा bigger circle, then dark circle Triangle, bigger triangle, dark triangle, then square, bigger square and then dark square So here comes answer A, alphabetic order A लिखना होगा Then 5, यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5, up side पे 5 circles है And down side पे 4 circle है Then second में यहाँ पे up side पे 1, 2, 3, 4, 4 circle है And down side पे 3 circle है Then third में यहाँ पे up side पे 1, 2, 3 circle And then down side 2 circle Then next, up side 2 circle आएगे And down side 1 तो वैसा option कहाँ पे है, यह रहा P So our answer is P Then next time, let's do homework So यहाँ पे चितना भी homework दिया है, वो आपको अपने आपी करना होगा So यहाँ पे यह lesson फिनिश होता है Thank you everyone So यह रहाँ बे झागाइ Thank you mind